हेलो दोस्तों, मेरे चैनल Devil 11 पे आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे belshina Borbuisk और डायनामो ब्रेस्ट के बीच में जो मैच है उस मैच के बारे में जानकारी ले लेंगे। प्लेयर कैसा रहेगा, टीम प्रेडिक्शन कैसा रहेगा, कौन कौन प्लेयर अच्छा है, हेड टू हेड कंपैरिजन कैसा है, लीग टेबल, ये सारे इन्फॉर्मेशन ले लेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले कुछ बात कह लो, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लो। देखो, सब्सक्राइब करोगे तभी तो मुझे मोटिवेट मिलेगा, मैं नया नया वीडियोस अपलोड करता रहूँ, तुम लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करता रहूँ। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत होती है दोस्तों, अगर सब्सक्राइब कर दोगे तो थोड़ा मोटिवेट मिलेगा, चैनल की ग्रोथ हो जाएगी। तो प्लीज़, बहुत सारे लोग देख रहा हो कि आप बिना सब्सक्राइब ना किए ही वीडियो को पूरा देख रहे हो, वीडियो को पूरा देखो, एक सब्सक्राइब ही तो है, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो वीडियो को, इससे चैनल का ग्रोथ होता है, मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। चलो ज़्यादा नहीं बोलूँगा, अब वीडियो को पूरा देखना। और मेरे टीम से खेलना चाहते हो तो मैं टेलीग्राम पे फ्री पे चैनल में टीम देता हूँ, तो आ जाओ मेरे साथ ज्वाइन कर लो, इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी चैनल पे। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आके जुड़ जाओ मेरा चैनल में, Devil 11 चैनल है। तो चलो वीडियो को अब आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो बेलसिना और डायनामो ब्रेस्ट के बीच में जो मैच है वो साढ़े चार बजे खेला जाएगा, 3 मई को खेला जाएगा। और जो वेन्यू है वो बेलसिना का होम ग्राउंड है, वहाँ पे खेला जाएगा। अब आखिरी पाँच मैच का अगर हम रिपोर्ट देखें तो बेलसिना का देखिए कोई भी विन नहीं है। आखिरी मैच लॉस किया था, उसके आगे दो ड्रॉ है, फिर उसके आगे दो लॉस है। दूसरी तरफ डायनामो का भी लगातार तीन मैच लॉस होते आ रहा है और उसके आगे दो विन था। तो दोनों ही टीम्स का विनिंग बहुत दिनों से नहीं हो रहा है। तो दोनों ही टीम्स का अब हम हेड टू हेड कंपैरिजन और लीग टेबल में पोजीशन क्या है वो देख लेंगे। चलो, तो यहाँ पे दोस्तों तुम लोग देख सकते हो कि बेलशिना और डायनामो ब्रेस्ट के बीच अंदर 42 मैचेस हुआ है, जिनमें से 21 विन है बेलसिना के और 10 विन है डायनामो के, और 11 मैचेस ड्रॉ हुआ है इन दोनों के बीच में। तो ज़्यादातर मैचेस डायनामो ने हारा है और बेलसिना ने बेलसिना ने कम मैचेस हारा है। तो इस बारे में कहीं ना कहीं बेलसिना थोड़ा आगे है। अब लास्ट विजिट जो हुआ था वो देख लेते हैं दोस्तों। तो देख सकते हो यहाँ पे लास्ट विजिट जो हुआ था तेरह आठ दो हज़ार सोलह को हुआ था इन दोनों के बीच में विजिट, और उस मैच में डायनामो ब्रेस्ट दो एक से जीता था। उसके बाद चार साल बीत गए, कोई मैच नहीं हुआ है इन दोनों के बीच में, ये पहला मैच है। तो इस बारे में कुछ नहीं कह सकते। तो देख लेते लीग टेबल में क्या है हाल है दोनों टीम्स का। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो डायनामो ब्रेस्ट जो है चौदह पोजीशन पे है। अभी तक उसने छः मैचेस खेला है, दो विन किया है, एक लॉस किया है, तीन एक ड्रॉ किया है और तीन लॉस किया है। अभी तक डायनामो ने छः गोल दिया है और सात गोल खाया है, कॉन्सिड किया है, तो गोल डिफरेंस माइनस वन है। दूसरी तरफ बेलसिना का अगर देखें तो लास्ट में है बेलसिना और छः मैच में से अभी तक उन्होंने ज़ीरो विन किया है, दो ड्रॉ किया है और चार लॉस किया है और पाँच गोल दिया है और दस गोल खाया है। तो कहीं ना कहीं बेलसिना का डिफेंस बहुत ही वीक है और डायनामो ब्रेस्ट का डिफेंस ठीक ठाक है और स्कोरिंग उतना नहीं है। तो डायनामो ब्रेस्ट थोड़ा इस बारे में बेहतर लग रहा है। तो फुटबॉल में कुछ भी नहीं कह सकते, कोई भी टीम विन कर सकता है, लेकिन I would say इस मैच में दोनों टीम्स का फिफ्टी फिफ्टी चांस है मैच विन करने का। तो अब चलो देख लेते हैं कौन कौन प्लेयर अभी तक गोल किया है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो अभी तक जो छः मैचेस हुआ है इन दोनों के बीच में, तो छः मैच में से डायनामो ब्रेस्ट ने अभी तक जो जो प्लेयर गोल किया है वो है के गाबी ने, मतलब गाबी की ने दो गोल किया है, एस किसलियक ने एक असिस्ट किया है, ए मिलिप्स्की ने दो गोल किया है, अलेक्जेंडर नॉयक ने एक असिस्ट किया है, पी साबिस्की ने एक गोल दिया है पेनाल्टी पे और डी लाप्तेव ने एक असिस्ट किया है। तो टोटल अभी तक पाँच गोल दिया है डायनामो ब्रेस्ट ने और उसने कॉन्सिड किया है सात अभी तक। दूसरी तरफ अगर हम बेलसिना का टीम का गोल स्कोरर देख लेते हैं, चलो तो बेलसिना का टीम में आप लोग देख सकते हो बेलसिना अभी तक जो जो गोल किया है, एल कोवेल ने तीन गोल किया है, बहुत बेहतरीन स्ट्राइकर है, यही सारी मैचेस में संभालते आ रहा है बेलसिना को। उसके बाद आता है एस ग्लेबको ने एक गोल पेनल्टी पे दिया था और एक असिस्ट है इसका, और पी बोर्दुगोव का एक गोल है। तो टोटल अभी तक बेलसिना ने पाँच गोल दिया है और कॉन्सिड किया है दस गोल अभी तक बेलसिना ने। अब इन सारे प्लेयर्स के अलावा कौन कौन प्लेयर टीम्स में बेहतर है स्क्वाड में वो देख लेंगे दोनों टीम्स में। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो बेलसिना के स्क्वाड में बाकी जो प्लेयर्स बेहतर है वो है डी रेकिस, 35 गोल से इसके करियर में बहुत बेहतरीन एक प्लेयर है। एल कोवेल, ये तो आपने देखा ही, बहुत बेहतरीन स्ट्राइकर है। निवाल्डो अभी तक कोई मैच नहीं प्ले किया है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट एक प्लेयर है, अगर खेलता है तो जीएल के लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। पी बोर्दुकोव बाईस गोल है इसके करियर में, एस ग्लेब को 16 गोल्स है इसके करियर में और ए नोविक एक यंग प्लेयर है, अगर खेलता है तो जीएल के लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो इन सारे प्लेयर्स को पॉइंट आउट कर लो, अगर कोई खेलता है तो उसको देख के पिक किया करो और जीएल के लिए कुछ ट्राई करो, अच्छा ऑप्शन हो सकता है, आजकल अच्छा रिजल्ट आ सकता है। अब देख लेते हैं डायनामो ब्रेस्ट के टीम में।
तो दोस्तों डायनामो ब्रेस्ट के टीम में देख सकते हो अभी लोग जे जो जो प्लेयर बेहतर है, एलिस बाकाज बहुत बेहतरीन प्लेयर है, 111 गोल है इसके करियर में। डी लाप्तेव के 92 गोल से, पी साविस्की के 78 गोल से, गोर्देचुक के 73 गोल से, ए मिलेव्स्की के 65 गोल से। ये पांचों प्लेयर पांचों के पांचों बहुत बेहतरीन है। अभी तक कोई परफॉर्म नहीं कर पाया है उतना, लेकिन जीएल के लिए ये पांचों प्लेयर ही बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसके बाद ही आता है एस किरीवेट्स, अभी तक कोई मैच नहीं खेला है लेकिन करियर में 50 गोल्स है। वी सैदोव्स्की 40 गोल्स है इसके करियर में, अभी तक कोई मैच नहीं खेला है। डी दुआर्ते 39 गोल्स है, ये भी कोई मैच नहीं खेला है अभी तक। एस किसिलियाक 22 गोल है इसके करियर में। ई सेवचेंको 12 गोल है, यंग प्लेयर है। ए बाइकॉफ के 15 गोल से, ओ नायक के 13 गोल से और आर यूजेपचुक 5 गोल है, ये एक यंग प्लेयर है। तो इन सारे प्लेयर्स में से अगर कोई खेलता है तो पॉइंट आउट करके इसको जीएल में ट्राई करो और ये पांचों में से पांचों को ट्राई कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है ये। और ये तीन में से अगर कोई खेलता है जो not played है अभी तक तो इसको भी पिक किया करो, जीएल के लिए ट्राई कर सकते हो। तो ये था सारे इन्फॉर्मेशन स्क्वाड में डायनामो ब्रेस्ट और बेलसिना के। तो इस हिसाब से अपना टीम बना लो जीएल के लिए। और मेरे टीम से अगर खेलना चाहते हो तो आ जाओ मेरे telegram Channel devil 11 पे, मैं फ्री में देता हूँ और इन्फॉर्मेशन बहुत देता हूँ मैच के आगे, तो आ जाओ। दिक्कत क्या है, चैनल में बने रहोगे तो नॉलेज बढ़ती रहेगी। तो चलो वीडियो को अब यहीं पे ख़त्म करता हूँ। वीडियो को ज़रूर LIKE कर देना, शेयर कर देना, इन्फॉर्मेशन सभी में पहुँचा देना। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।